हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Domperidone मेडिसिन के बारे में। Domperidone का सबसे पहले यूज़ देख लेते हैं, कहाँ पे इसका प्रयोग किया जाता है। इसका यूज किया जाता है नोजिया और vomiting को रोकने के लिए। vomiting यानी कि उल्टी आना, अगर किसी को उल्टी आती है तो वहाँ पे इसका यूज किया जा सकता है। नोजिया यानी कि फील ऑफ vomiting, जी मिचलाना या फिर उल्टी आने जैसा लगना। अगर किसी को उल्टी आने जैसा लग रहा है, ठीक है, उल्टी नहीं आ रही है यानी कि उल्टी आने जैसा लग रहा है, तो भी वहाँ पे Domperidone का यूज किया जाता है, ठीक है। दूसरा इसका यूज है लैक्टेशन। लैक्टेशन में कैसे यूज किया जाता है, जो भी ब्रेस्ट फीडिंग मदर होती है ना, उनके अंदर मिल्क का सिक्रेशन कम हो जाता है, तो Domperidone का यूज किया जाता है मिल्क सिक्रेशन को इंक्रीज करने के लिए। ये तो हो गई सीधी सीधी बात, अब थोड़ा सा डीप में समझाता हूँ। ब्रेस्ट फीडिंग मदर के अंदर कई बार प्रोलैक्टिन हार्मोन का जो लेवल है वो कम हो जाता है। प्रोलैक्टिन हार्मोन के लेवल के कम होने की वजह से जो मिल्क सिक्रेशन है वो कम हो जाता है। अब Domperidone जो टैबलेट है वो प्रोलैक्टिन के हार्मोन के लेवल को इंक्रीज़ कर देती है। अगर प्रोलैक्टिन हार्मोन का लेवल इंक्रीज हो गया तो मिल्क सिक्रेशन भी इंक्रीज हो जाएगा। तो इसलिए मैंने कहा स्टार्टिंग में Domperidone का यूज ब्रेस्ट फीडिंग मदर के अंदर मिल्क सिक्रेशन को इंक्रीज करने के लिए किया जाता है। I hope आपको समझ में आया होगा। अब जो ये Domperidone दवा है ये अलग-अलग ब्रांड नेम से मार्केट के अंदर अवेलेबल है, जैसे कि Vomistop के नाम से, डोमसेटल के नाम से, और भी बहुत सारी अलग-अलग ब्रांड नेम है जो कि मार्केट के अंदर अवेलेबल है। अब बात करते हैं जो नोजिया और vomiting होता है, जो उल्टी आती है या फिर उल्टी आने जैसा लगता है, ये क्यों लगता है, क्या इसके कोज हैं, क्या इसके कारण हैं, किस किस सिचुएशन में ऐसा हो सकता है, नोजिया और vomiting की शिकायत कब कब हो सकती है। देखिए, अगर किसी व्यक्ति को पेप्टिक अल्सर है तो उस सिचुएशन में नोजिया और vomiting हो सकता है। अगर किसी की सर्जरी हुई है, है ना, सर्जरी के बाद नोजिया और vomiting की शिकायत हो सकती है। तो पोस्ट ऑपरेटिव क्या है, ऑपरेशन यानी कि सर्जरी के बाद नोजिया और vomiting की शिकायत रह सकती है। अब होता क्या है, सर्जरी से पहले एनेस्थीसिया दिया जाता है और उसी एनेस्थीसिया की वजह से सर्जरी करने के बाद क्या है, नोजिया और vomiting की शिकायत रहती है। अगर किसी व्यक्ति को गैस्ट्रिक इन्फेक्शन है यानी कि पेट के अंदर इन्फेक्शन है, तो पेट के अंदर इन्फेक्शन होने की वजह से भी नोजिया और vomiting हो सकती है। कीमोथेरेपी, अगर किसी का कैंसर ट्रीटमेंट हुआ है तो कैंसर ट्रीटमेंट के बाद भी नोजिया और vomiting की शिकायत हो सकती है। हेड इंजरी, अगर किसी के सिर के ऊपर चोट लगी है तो उस सिचुएशन में भी नोजिया और vomiting की शिकायत हो सकती है।
लीवर स्वेलिंग, अगर किसी व्यक्ति का जो लीवर है वो सूज गया है, सूजन आ गई है लीवर के अंदर, तो इस वजह से भी नोजिया और vomiting हो की शिकायत हो सकती है। रिफ्लक्स ईसियोफेगाइटिस, अब इसका मतलब क्या होता है, जो हमारा स्टमक होता है उसके अंदर होता है एसिड, तो जब गैस्ट्रिक रिफ्लक्स होता है यानी कि जो एसिड है उसका रिफ्लेक्स होता है वो ऊपर की तरफ आता है, वो इतना ऊपर की तरफ आता है कि वो हमारे गले के गले तक आ जाता है। जैसे ही एसिड गले तक आता है तो गले में क्या होती है, इरिटेशन होती है, ठीक है, एसिड की वजह से गले में इरिटेशन होती है, वहाँ पे स्वेलिंग आ जाती है, तो थ्रोट के अंदर स्वेलिंग आ जाती है गैस्ट्रिक रिफ्लक्स की वजह से, उसी का ये नाम है। तो उस वजह से भी नोजिया और vomiting की शिकायत रहती है। यूरिया लेवल का इंक्रीज होना, अगर किसी व्यक्ति के अंदर यूरिया लेवल इंक्रीज हो गया है, है ना, उसकी बॉडी में यूरिया लेवल पाया गया कि इंक्रीज हो गया है, तो उस सिचुएशन में भी नोजिया और vomiting की उसको शिकायत रह सकती है। तो ये रीज़न है सारे के सारे कि इन इन सिचुएशन के अंदर किसी भी व्यक्ति को नोजिया और vomiting की शिकायत रह सकती है। तो इन सब रीज़न के अंदर जो Domperidone tablet है उसका यूज किया जाता है, ठीक है। तो इन सिचुएशन में Domperidone का यूज कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट देखते हैं क्या है। नेक्स्ट कुछ बात लिखी हुई है, इस बात को मैं हिंदी के अंदर समझाता हूँ, पॉज करके आप इसको पढ़ लेना क्या लिखा हुआ है। देखिए, एक डिजीज़ होती है पार्किंसन डिजीज़, उस डिजीज़ के अंदर क्या है, Medicine का यूज किया जाता है लेवाडोपा और ब्रोमोक्रिप्टिन। मान लिया किसी भी व्यक्ति को पार्किंसंस की डिजीज़ है और उसको लेवाडोपा और ब्रोमोक्रिप्टिन दी गई है, तो इन दोनों ही Medicine की वजह से होता क्या है, उस पेशेंट को जिसको पार्किंसन डिजीज है उसको इन दोनों Medicine का यूज करने के बाद नोजिया और vomiting की शिकायत रहती है। तो अगर उसको शिकायत रहती है नोजिया और vomiting की, तो उसको वहाँ पर भी Domperidone का यूज किया जाता है, ठीक है। ये पढ़ लेना, जो ये दोनों दवा है ये एमेटिक एक्शन कोज करती हैं, तो उस एमेटिक एक्शन को ख़त्म करने के लिए आप Domperidone का यूज कर सकते हो। ओके, आगे बात करते हैं डोज की। जो Domperidone दवा है उसका क्या डोज होना चाहिए। चाइल्ड डोज की बात करूं तो चाइल्ड जो डोज है वो होना चाहिए 0.3 से 0.6 mg पर केजी पर डोज TDS before meal. इसका मतलब क्या है, देखिए जो Domperidone है चाहे वो एडल्ट हो चाहे वो चाइल्ड हो, हमेशा खाना खाने से पहले दी जाती है, पहली बात। दूसरी बात, चाहे वो चाइल्ड हो चाहे वो एडल्ट हो, दिन में 3 बार दी जाती है। अब डोज अलग अलग होंगी, ठीक है, तो दो चीज़ें तो सेम है, एक तो टीडीएस एक बिफोर मील। टीडीएस का मतलब होता है दिन में 3 बार। ओके, दूसरी बात, चाइल्ड डोज कितनी है, ये है 0.3 से 0.6 mg पर केजी पर डोज, यानी कि अगर किसी का वजन 1 केजी है, किसी बच्चे का वजन 1 केजी है, तो उसको 0.3 से लेकर 0.6 mg तक की जो डोज है वो दी जाती है। ये एक बार की डोज है और ये ऐसी ऐसी डोज दिन में 3 बार देनी है। अब एक छोटा सा एग्जांपल लेके मैं आपको बताता हूँ। मान लिया किसी बच्चे का वजन 10 केजी है, ठीक है, तो उसको कितना डोज दोगे, तो उसको हम डोज देंगे जीरो पॉइंट थ्री से एम जी पर के जी, इतना एम जी पर के जी। अगर दस के जी वजन है तो जीरो पॉइंट थ्री इंटू में टेन करोगे तो कितना आएगा, थ्री। और वैसे ही जीरो पॉइंट सिक्स को मल्टीप्लाई करोगे यानी कि तीन से छः एम जी डोज देनी है। ये पहली डोज है। ऐसी ही डोज तीन से छः एम जी यानी कि तीन से छः एम जी बीच में लगा लो, चार एम जी लगा लो, ठीक है। हम तीन से छः की जगह टोटल चार एम जी करते हैं। अगर किसी बच्चे का वजन दस के जी है तो उसको हम चार एम जी Domperidone देंगे और दिन में तीन बार देंगे और खाना खाने से पहले देंगे, ठीक है। एक बार सुबह देंगे, एक बार दोपहर, एक बार शाम को देंगे, ठीक है। ऐसी कर, करके दिन में तीन बार देनी है। और एडल्ट डोज की बात करूँ तो दस से चालीस एम जी होती है ये, ओके। बारह साल से नीचे चाइल्ड डोज को इंक्लूड करना है। अगर किसी की उम्र बारह साल से ऊपर है तो वहाँ पे एडल्ट डोज दी जाती है, दस से चालीस एम जी तक के बीच में दी जाती है, टी डी एस यानी कि दिन में तीन बार खाना खाने से पहले, ठीक है। तो ये डोज होती है चाइल्ड डोज और एडल्ट डोज, ठीक है। मान लिया किसी व्यक्ति को उल्टी आ रही है, उसको आपने Domperidone दे दिया, ठीक है, डोज के अकॉर्डिंग Domperidone दे दिया आपने। अगर उसकी उल्टी फर्स्ट डोज के अंदर रुक जाती है तो सेकंड डोज देने की ज़रूरत नहीं है। अगर फिर भी उल्टी नहीं रुकती है तो छः से सात घंटे के बाद उसको सेकंड डोज दी जा सकती है और दिन में तीन बार रिपीट की जा सकती है अगर उसकी उल्टी नहीं रुकती है। और ज़्यादा अगर उल्टी आती है तो वहाँ फिर आपको डॉक्टर से मिलने की ज़रूरत है, ठीक है। ज़्यादा उल्टी आने की वजह से क्या हो सकता है, बॉडी के अंदर जो इलेक्ट्रोलाइट है वो इम्बैलेंस हो सकते हैं, डिहाइड्रेशन हो सकता है। तो ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशन अगर आती है तो वहाँ पे डीएनएस भी दिया जाता है, ठीक है, ओके। तो आपको ध्यान रखना है, अगर ज़्यादा उल्टी है तो वहाँ पे आपको डिहाइड्रेशन होने के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं, तो वहाँ वहाँ पे आपको जल्द से जल्द डॉक्टर से मिलने की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो ये डोज मैंने आपको बता दी है, चाइल्ड डोज और एडल्ट डोज, ठीक है। प्रिकॉशन क्या है, क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। देखिए, अगर किसी व्यक्ति को नोजिया या vomiting, vomiting आ रही है, है ना, और उस व्यक्ति की बॉडी के अंदर हाइपोकैलेमिया है, यानी कि लो पोटासियम सोल्ट, जो पोटासियम का लेवल है वो कम है। हाइपोकैलेमिया का मतलब यही होता है कि पोटासियम का जो लेवल है वो कम है, लो है, तो उस सिचुएशन में Domperidone नहीं दी जानी चाहिए। ये प्रिकॉशन हमको रखनी है। अगर किसी व्यक्ति को किडनी डिजीज़ है, किडनी से रिलेटेड कोई डिजीज़ है, वहाँ भी उसको नहीं देनी है। हार्ट डिजीज़ है, वहाँ भी उसको नहीं देनी है। तो डॉक्टर डिसाइड करता है कि उसको देनी है या नहीं देनी है, ठीक है। तो आपको ये प्रिकॉशन लेनी है, नहीं देनी है आपको। तो डॉक्टर अपने हिसाब से ये डिसाइड करेगा सारी कंडीशंस को ऑब्जर्व करके कि उसको इस कंडीशन के अंदर भी ये मेडिसिन देनी है या फिर अलग मेडिसिन देनी है, ओके। तो ये कुछ प्रिकॉशंस हैं जो मैंने आपको बताई हैं। आगे बात करते हैं एडवर्स इफेक्ट, क्या इसके एडवर्स इफेक्ट हो सकते हैं। देखिए, ये जो एडवर्स इफेक्ट है ये ज़रूरी नहीं है कि सबको हो सकते हैं, ठीक है। तो ये किसी को भी हो सकते हैं। अगर कोई व्यक्ति Domperidone के मॉलिक्यूल से सेंसिटिव है तो उसी को ये हो सकते हैं, ठीक है।
जैसे ड्राई माउथ हो सकता है, लूज मोशंस हो सकते हैं, हेडेक सिर में दर्द हो सकता है, कॉन्स्टिपेशन कब्जी रह सक कब्ज रह सकती है, ड्राउजीनेस चक्कर आ सकते हैं, रैसेज स्किन पे लाल लाल से दाने हो सकते हैं, रैसेज हो सकते हैं, डायरिया, लूज मोशन डायरिया एक ही बात है, ठीक है। हाइपर प्रोलैक्टीमिया ये हो सकता है, कार्डिक एरिथमिया हो सकता है। तो कार्डिक एरिथमिया ये दो टर्म मैं आपको समझाता हूँ ये क्या है। देखिएगा यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, बड़े ध्यान से देखना। हाइपर प्रोलैक्टीमिया, ठीक है, हाइपर का मतलब होता है ज़्यादा और प्रोलैक्टीमिया का मतलब होता है जो प्रोलैक्टिन हार्मोन होता है उसका लेवल बढ़ जाना, ठीक है। अगर ये सिचुएशन रहती है तो ये सिचुएशन सबसे ख़राब सिचुएशन है। अब इस सिचुएशन के अंदर क्या होता है, प्रोलैक्टिन जो हार्मोन होता है उसका लेवल बढ़ जाता है, तो उसका लेवल बढ़ने की वजह से बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन हो सकती है, ठीक है। अगर हाइपर प्रोलैक्टीमिया हो जाए, प्रोलैक्टिन हार्मोन का लेवल बढ़ जाए, तो वहाँ पे ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन होगी। फॉर एग्जांपल क्या हो सकता है कि मेल के अंदर बात करूँ तो इरेक्टाइल डिसफंक्शन तक हो सकता है, ठीक है, अगर प्रोलैक्टिन हार्मोन का ज़्यादा जो लेवल है वो बढ़ जाए। अगर मैं फीमेल्स की बात करूँ तो वहाँ पे मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है वो डिस्टर्ब हो सकता है, वहाँ पे कुछ कॉम्प्लिकेशन आ सकती है, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन हो सकती है। और नेक्स्ट है कार्डिक एरिथमिया। कार्डिक एरिथमिया का मतलब होता है इरेगुलर हार्ट बीट। ये कब होता है? ये होता है आईवी इन्फ्यूजन। अगर किसी को Domperidone का आईवी इन्फ्यूजन दिया जाता है, रैपिड आईवी इन्फ्यूजन दिया जाता है, तो वहाँ पे कार्डिक एरिथमिया होने के चांसेस होते हैं। यानी कि जो पेशेंट है जिसको आईवी इन्फ्यूजन रैपिड दिया गया है उसके इरेगुलर हार्ट बीट हो जाने के चांसेस होते हैं। तो ये कुछ एडवर्स इफेक्ट हैं जो मैंने आपको बताए हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि किसी के अंदर हो किसी के अंदर ना हो, ठीक है, तो हो ही सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। अगर कोई व्यक्ति Domperidone के मॉलिक्यूल से सेंसिटिव होगा तो उसको इनमें से कोई भी हो सकता है एडवर्स इफेक्ट। अगर कोई भी एडवर्स इफेक्ट Domperidone लेने के बाद आपको देखने को मिलता है इनमें से, तो तुरंत ही Domperidone जो है दवा है उसका सेवन आपको बंद कर देना है, ठीक है, वो नहीं लेनी है और डॉक्टर से फिर आपको कंसल्ट करना है। तो ये थे कुछ एडवर्स इफेक्ट। तो ये थी आज की हमारी Domperidone के ऊपर वीडियो। तो कैसी लगी वो आपको कमेंट के अंदर बतानी है। एक और बात, pharmadice यानी कि हमारे चैनल पे ए, क्या हो चुका है, ये जो सुपर thanks नाम से एक ऑप्शन होता है ये एक्टिवेट हो चुका है। तो अगर आप सुपर thanks से चैनल को सपोर्ट करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। जैसे यहाँ पे डिसलाइक का ऑप्शन है, यहाँ पे लाइक का ऑप्शन है, वो वो स्क्रीनशॉट के अंदर नहीं है। तो जो ये ऑप्शन होते हैं ना लाइक का डिसलाइक का, तो यहीं पे आपको ऑप्शन मिलेगा। थोड़ा सा आप स्वाइप करिएगा इस साइड, आपको ये ऑप्शन मिलेगा सुपर thanks का, ठीक है। तो यहाँ से आप क्लिक करके क्या है सपोर्ट कर सकते हो अगर आपकी इच्छा है तो। ओके, तो आज की वीडियो में बस इतना ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।